आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, यहाँ पर जो क्वेश्चन है आपका, trade receivables rupees forty thousand, trade payables rupees sixty thousand, prepaid expenses rupees ten thousand, inventory rupees one lakh and goodwill is rupees fifteen thousand, current ratio will be. Current ratio क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। ऑप्शन ए है one is to two, option B है two is to one, option three है two point three three is to one, option D है आपका two point five is to one, ठीक है। तो देखिए टोटल करंट एसेट यहाँ पर हमको निकालना है, ठीक है। Total current assets, total current assets देखिए कितना है, Trade Receivables कितना है यहाँ पर, देखिए ये करंट एसेट के अंदर आ जाएगा, Trade Receivables, ठीक है, Trade Receivables ये आ गया आपका फोर्टी थाउजेंड का, ठीक है। फिर देखिए आपका Prepaid Expenses, ये भी आपका क्या हो जाएगा, करंट एसेट में आ जाएगा, Prepaid Expenses, ठीक है। Prepaid Expenses आपका है टेन थाउजेंड, ठीक है। फिर देखिए Inventory, ये भी आपका एक करंट एसेट्स है, Inventory स्टॉक, स्टॉक का वैल्यू आपका आ जाएगा वन लाख, ठीक है। तो देखिए Goodwill जो है ये एक फिक्स्ड एसेट है फिफ्टीन थाउजेंड, ये करंट एसेट के अंदर नहीं आएगा, तो ये नहीं आएगा यहाँ पर। तो टोटल आपका जो करंट एसेट हो जाएगा ये आपका हो जाएगा one lakh and fifty thousand, ठीक है। ये आपका टोटल करंट एसेट है हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर टोटल जो करंट लाइबिलिटी एक ही है, तो total current liability, current liability, total current liability कितना है देखिए, Trade Payables एक ही है सिक्सटी थाउजेंड, तो डायरेक्ट लिख देते हैं सिक्सटी थाउजेंड यहाँ पर, ठीक है। Trade Payables जो होते हैं, तो यहाँ पर अगर रेशियो निकालना है तो Current Ratio का आपका फॉर्मूला क्या है देखिए, current ratio, current ratio equal current assets, current assets divided by current liabilities, current liabilities, liabilities, ठीक है। तो देखिए करंट एसेट कितना है आपका one lakh fifty thousand and current liabilities है आपका सिक्सटी थाउजेंड। तो देखिए चार जीरो से चार जीरो तो कैंसिल हो गया, तीन से काटने से इसको पाँच, इसको दो, पाँच बटा दो मतलब कि यहाँ पर टू पॉइंट फाइव आ गया आपका, ठीक है, टू पॉइंट फाइव और पाँच बटा दो मतलब two point two point five के नीचे कुछ नहीं है, अगर वन है मतलब कि two point five is to one, ये आपका हो जाएगा रेशियो। तो अगर ऑप्शन देखें यहाँ पर तो आपका जो ऑप्शन डी होगा that is two point five is to one, ये हो जाएगा Current Ratio और ये हो जाएगा correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।